Hello everyone, this is Anum Adeel and you are watching Cook and Travel. Cook and Travel के आज के मज़ेदार एपिसोड में बनाएंगे हम वेजिटेबल पिकल जो कि है बिल्कुल सिरके के साथ और इसमें ज़रा सा भी ऑयल नहीं है जिसे आप सीजनिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, शवारमा के साथ और भी डिफरेंट चीज़ों के साथ। तो चलें बढ़ते हैं। सबसे पहले मैंने सब्जियां ली हैं, मैंने एक खीरा लिया है। आपने कंटेनर देख, जितना कंटेनर का साइज़ था मैंने उस हिसाब से सब्जियां ली हैं। आप पहले थोड़ा बना के ट्राई करें, आपको मज़ा आए फिर आप ज़्यादा बनाइएगा। तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले जो मेरे चैनल पर नए हैं काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए देखते रहें cook&travel। सबसे पहले मैंने खीरा लिया है और उसको मैं अच्छे तरीके से स्लाइस कर लूँगी। करने के बाद खीरे को एक साइड पर हम रख देंगे। पतले पतले स्लाइस करिए ताकि कंटेनर में अच्छे तरीके से आ सकें। और जब भी आप कोई शवारमा बनाएं, बर्गर बनाएं या कुछ भी बीच में सिरके वाला अचार रखें, आप रोटी के साथ भी इस्तेमाल करें, आपको बहुत मज़ा आएगा, बहुत लजीज बनेगा और कम से कम आप इसे एक महीने के लिए आसानी से यूज़ कर सकते हैं। तो फिर मैं लेती हूँ गाजर, और गाजर को मैंने लिया है काट। अब इसके छोटे छोटे स्लाइस करके हम इसको उसी साइज़ का कर लेते हैं। गाजर, जितनी गाजर मुझे चाहिए थी उतनी मैंने काट ली है। हाफ ही कटेगी क्योंकि कंटेनर में आपने देख लिया था कितनी स्पेस है उस हिसाब से। अब मैंने ली हैं हरी मिर्ची, तीन हरी मिर्च, दो हरी मिर्ची और एक लाल मिर्ची। तो अब इसे काट लेते हैं और उसके साथ इसे सेंटर में से काटेंगे। और अब साथ हैं लहसुन के जवे। में से काट के दो पीसेस कर लें। और चलें अब है बंद गोभी की बारी। आप जैसे देख सकते हो सब्जियों को मैंने बिल्कुल एक ही शेप में काट लिया है। प्याज नहीं काटे, रीज़न ये है कि प्याज थे ही बहुत छोटे, मैंने बिल्कुल छोटे साइज़ के प्याज लिए थे। और अब ये सारी सब्जियां बिल्कुल फ्रेश जैसे हैं एज इट इज़ वैसे ही लगेंगी। आप इनके साइज़ को मज़ीद छोटा कर सकते हैं जब आप, अ, कंटेनर में से निकाल के इसे यूज़ करें तो मज़ीद इसे चॉप कर सकते हैं। तो चलें जी बढ़ते हैं। सबसे पहले हम ये सारी चीज़ें इसमें डाल लेते हैं।
तो चलें जी, अब तैयार करते हैं लिक्विड। लिक्विड बनाने के लिए जो हम इसमें ऐड करेंगे उसके लिए सबसे पहले आप एक अच्छी सी देगची लें, उस पर आप चूल्हे की फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखें और मैंने इसमें डाला है दो कप पानी। आप ये बात याद रखिएगा कि आप इसमें दो कप पानी डालें, जितना बड़ा आपका कंटेनर है आप उस हिसाब से उसमें पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन जितना आप पानी डालेंगे उससे आधा आप सिरका डालेंगे। जैसे मैंने दो कप पानी डाला है, एक कप डाला है, अभी मैं मज़ीद एक कप शामिल करूँगी और उसके बाद जब सिरके की बारी आएगी तो उससे हाफ़ जो है वो मैं उसमें सिरका ऐड करूँगी। देखें अब मैंने दो कप पानी डाल लिया है। उसके बाद इसी को, इसी कप से मेजर करके मैं तकरीबन एक कप जो है वो सिरका ऐड करूँगी और जितना आप सिरका ऐड करेंगे, मैंने एप्पल सिडर विनेगर लिया है, अगर आपके पास वाइट सिरका वैसे मौजूद है तो वो आप वो डालें। मैंने इसमें ब्राउन शुगर डाली थी, आप वाइट शुगर भी ऐड कर सकते हैं, it's up to you. और लेकिन टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा, बहुत मज़ेदार, बहुत यमी और बहुत टेस्टी बनेगा। ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। और लें जी, अब हम इसमें सिरका डाल देंगे और उसके साथ मैंने जितना सिरका डाला है उतनी ही मैं अब इसमें शुगर ऐड करूँगी। तो चलें, अब पहले इसको थोड़ा सा पानी को जो है वो हल्का सा गर्म होने दें। आप देख रहे होंगे कि पानी में छोटे छोटे से बबल्स आपको नज़र आ रहे हैं। ऑलमोस्ट ये अब पानी जो है वो जितना हमें गर्म चाहिए उतना हो चुका है। अब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो चलें बढ़ते हैं जी अगले प्रोसेस की तरफ और इसमें हम अब ऐड करते हैं चीनी। लें जी, ब्राउन शुगर मैंने इसको मैं ऐड की है और इसमें आप हस्ब ज़ायका डालेंगे थोड़ा सा सॉल्ट। सॉल्ट आप थोड़ा ही रखिएगा क्योंकि सब्जियों का अपना नमक भी निकलेगा, तो आप ना भी डालें तो ठीक है, लेकिन डालेंगे तो टेस्ट जो है वो काफ़ी अच्छा आएगा, खट्टा मीठा सा जैसे अक्सर होना चाहिए इसमें सिरके के अचार में। इसमें से आप जो है वो अगर अचार वाली ऑलिव ऑयल के साथ जो है वो मैं वेजिटेबल पिकल की रेसिपी भी बहुत जल्दी शेयर करूँगी, लेकिन ये जो है वो जी बिल्कुल ऑयल फ्री है और बहुत टेस्टी, बहुत यमी, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि आप कहाँ से रेसिपी देख रहे हैं, किस शहर से हैं और किस मुल्क से हैं, आप मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताइए। और उसके अलावा आपकी फरमाइश पे अपनी कोई रेसिपी है तो वो भी मुझे बताएं, अपना फीडबैक ज़रूर दिया करिए। और आप लाइक भी करिया करें वीडियो को, क्योंकि आपकी तरफ से ये अप्रिसिएशन और प्यार होता है जिसे देखकर हम बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। तो मैंने इसमें थोड़े से जो जी हैं वो मैंने थोड़ी सी अजवाइन जो है वो इसमें डाली है टेस्ट के लिए, बिल्कुल थोड़े दो से तीन दाने अजवाइन के, आप ज़्यादा नहीं डालिएगा क्योंकि ये।
बिल्कुल इतनी ही डलेगी इसमें कंटेनर जितना है उस हिसाब से। तो चलें जी, अब हम इसको एक दफ़ा प्री हीट होने देते हैं। अच्छे तरीके से ये जब हीट पकड़ ले मीडियम फ्लेम पे, लेकिन इसमें बॉयल नहीं आने चाहिए, मतलब कि सिरका भी है इसमें तो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। नॉर्मली ये हो, वीडियो को पूरी देखा करें और जो डिटेल्स बताई जाती हैं उन्हें ध्यान से एक दफ़ा पूरा सुना करें ताकि आपको अच्छे तरीके से पता चले कि रेसिपी हकीकत में बनती कैसे हैं। अगर आप वीडियो स्किप करेंगे या फॉरवर्ड करके देखेंगे तो आपको उस तरीके से समझ भी नहीं आएगी। तो चलें जी, ये ऑलमोस्ट रेडी है। आप देख रहे हैं इसमें हल्के हल्के से बबल्स आ रहे हैं, ये बिल्कुल रेडी है ऑलमोस्ट। तो मैं अब फ्लेम को बिल्कुल करने वाली हूँ बंद, और जो कंटेनर में मैंने डाली थी सब्जियाँ उन सारे कंटेनर में मैं आहिस्ता आहिस्ता करके इस लिक्विड को डाल दूँगी। और ये आप एक महीने के लिए प्रिजर्व करके रख सकते हैं। आप इसे फ्रिज में रखें, फ्रिज के बाहर रखें, इट्स अप टू यू। और आप इसे अच्छे तरीके से हर एक चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको पहले बताया है कि आप अपनी मर्ज़ी से इसकी कटिंग्स कर सकते हैं। तो चलें जी, ये मैंने आ, अपना जार जो है वो फिर से ले लिया और आहिस्ता आहिस्ता हम इसमें पानी डालेंगे। आहिस्ता आहिस्ता से इसमें पानी डालें ताकि अच्छे से जितनी भी सब्जियां हैं वो सारी पानी में अच्छे तरीके से जो हैं वो आ, फिल हो जाएं, अच्छे तरीके से भीग जाएं और इनका असर बहुत अच्छे तरीके से आएगा। अब हम दोबारा इसके ऊपर कैप लगाएंगे और इसको हम रख देंगे कम से कम 24 घंटे के लिए। 24 घंटे में सब्जियों में ये अपने तरीके अपना पूरा असर छोड़ देगा और इसको आप जो है फिर 24 घंटे बाद इस्तेमाल करना शुरू कर सकते हैं। देखें कितना खूबसूरत, कितना यमी लग रहा है। कंटेनर के ऊपर आप डेट मेंशन कर सकते हैं ताकि आपको आसानी रहे। जैसे इसमें लिखी हुई भी है, वैसे भी आप मार्कर से अगर चिट नहीं भी लगी हुई तो आप इसमें डेट मेंशन करें ताकि आप पूरे महीने के लिए इसका मज़ा ले सकें। देखें जी कितना खूबसूरत, कितना यमी और टेस्टी लग रहा है। मुझे ज़रूर बताइएगा ट्राई करके कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी। वाओ, इट्स सो यमी। अपना ढेर सारा ख्याल रखा करें। Good bye, take care.